हेलो, rajasthani Rekha ki rasoi में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके साथ फिर से एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन भी दबा देना ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं।
kache aam ki sabji आपने कई तरीके से बना के खाई होगी। आज आप ये sabji बना के देखिए, आपको बहुत पसंद आएगी। जैसे शादियों में बनती है ना aam ki sabji, खट्टी मीठी चटपटी सी, वैसी sabji बना के हम तैयार करेंगे। और इसे बनाना भी बहुत आसान है, आप एक बार ट्राई करके देखिए, आपको बहुत पसंद आएगी। ये मैंने 250 ग्राम कच्चे आम लिए, इनको हमने धो के छील के काट के ले लिया है। गुठली हमने अलग निकाल ली और ये देखिए हमने सारे आम को काट के ले लिया है। अब हम एक कटोरी लेंगे और उसमें आधा चम्मच हम इसमें नमक ऐड करेंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, एक चम्मच हमने इसमें लाल मिर्च पाउडर लिए, तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, और एक चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर ऐड करेंगे। थोड़ा सा पानी डाल के इसका एक गोल बना के रख देंगे ताकि हमारे मसाले अच्छे से फूल के तैयार हो जाए। ये देखिए हमारे सारे मसाले अच्छे से घुल चुके हैं। अब हम एक कढ़ाई लेंगे, उसमें तेल गर्म होने के लिए रख देंगे। ये देखिए तेल गर्म हो गया है। अब हम इसमें जीरा ऐड करेंगे। जीरा चटक गया। एक हरी मिर्च को मैंने तीन टुकड़ों में तोड़ के ले लिया है और एक चम्मच क्रश किया हुआ लहसुन डाल देंगे। इन सबको अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए लहसुन हमारा अच्छे से भुन चुका है। अब हमने जो मसाले घोल के रखे हैं वो इसमें डाल देंगे। ये देखिए मसाले को पाँच मिनट के लिए रखने से ये अच्छे से फूल के तैयार हो गए। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें मसाले को तब तक भूनना है जब तक इसमें से तेल अलग नहीं होने लग जाता। और ये देखिए तेल अलग दिखने लगा। ये मैंने चार चम्मच मेथी को रात को भिगो के रख दिया था। दस से बारह घंटे में ये अच्छे से फूल के तैयार हो जाएगी। अब हम मेथी ऐड कर देंगे और मेथी को हमें मसालों के साथ अच्छे से पकाना है। ये देखिए हमारी मेथी अच्छे से पक चुकी है। अब हमने जो आम काट के रखे हैं वो इसमें डाल देंगे। आप एक बार ये sabji ट्राई करके देखिए, आपको सच में बहुत पसंद आएगी। आम को भी हम मसालों के साथ दो मिनट के लिए भून लेंगे। ये देखिए हमारे आम अच्छे से भुन चुके हैं। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। आप sabji में जितना पानी रखना चाहते हैं आप उस हिसाब से पानी ऐड कर दीजिए। मैंने इसमें दो गिलास पानी ऐड किया है और पानी में हम अच्छे से उबाल आने देते हैं। एक बार sabji को चला लेंगे। ये देखिए पानी में उबाल आ गया है। अब हम sabji को ढक के दस मिनट के लिए पकाएंगे। बीच बीच में हम चेक करते रहेंगे।
ये देखिए दस मिनट हो गए और अब हमारी सब्ज़ी अच्छे से पक चुकी है। एक बार हम इसे मिक्स कर लेंगे और एक आम को मैं आपको देखिए दबा के दिखाती हूँ। ये देखिए अच्छे से पक चुके हैं। ये मैंने आधा कटोरी गुड़ तोड़ के ले लिया है। गुड़ हम इसमें ऐड कर देंगे, इससे हमारी सब्ज़ी एकदम खट्टी मीठी चटपटी सी बनेगी। आप चाहे तो गुड़ की जगह तीन से चार चम्मच चीनी भी ऐड कर सकते हैं। और दो से तीन मिनट हम सब्ज़ी को और पका लेंगे और ये देखिए हमारी सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। इस सब्ज़ी को आप बिना फ्रिज में रखे तीन से चार दिन तक खा सकते हैं। आप चाहे तो इसमें कटा हुआ हरा धनिया भी ऐड कर सकते हैं। ये हमारी सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। इस सब्ज़ी के साथ आपको जितनी भूख है आप उससे ज़्यादा रोटी खाएंगे। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करना और शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ।